आज बनाएँगे बनारसी आम पन्ना। ये पारंपरिक ड्रिंक हमें गर्मी में लू से बचाता है। धूप में निकलने से पहले अगर आप एक गिलास आम पन्ना का पिएँगे तो आपको लू नहीं लगेगा। इसके अलावा कच्चे आम में vitamin C भरपूर मात्रा में होता है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आम के पन्ने को दो तरह से बनाया जाता है, या तो आम को उबाल ले या फिर गैस पर भून ले। गैस पर भुनने से आम के पन्ने में स्मोकी फ्लेवर आता है तो हम इसी तरीके से बनाएँगे। उबाल कर बनाने में टाइम भी लगता है। दो आम को गैस पर भून लेंगे, जैसे नॉर्मल बैगन वगैरह भुनते हैं। इन्हें अच्छी तरीके से चारों तरफ से भून लें ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, ताकि बाद में मैश करने में आसानी हो। थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद हम इसे छील लेंगे। अब हम मिट्टी का एक बर्तन लेंगे और इसमें भुना हुआ आम डालकर थोड़ा पानी डालेंगे और हाथों से मैश करके इसका सारा पल्प निकाल लेंगे। मिट्टी के बर्तन में आम पन्ना बनाने से सौंधी सौंधी खुशबू आती है। स्टील के बर्तन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आम खट्टा होता है और खट्टी चीज़ें मेटल से रिएक्ट होती है, जो हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं। कोई भी खट्टी चीज़ हो उसे आप मिट्टी का बर्तन या चीनी मिट्टी या फिर कांच के बर्तन में ही रखें। देखिए, आम को हमने पहले अच्छी तरीके से भून लिया था, जिसकी वजह से ये आसानी से मैश हो पा रहा है। ये लगभग मैश हो गया है। थोड़े आम के छोटे-छोटे पीस अभी भी हैं, इतना चलेगा। ये छोटे-छोटे पीस आम पन्ना पीते वक्त अच्छे लगते हैं। अब आम के पन्ने में डालेंगे डेढ़ ग्लास पानी और इसके साथ डालेंगे पुदीने की चटनी। थोड़े से पुदीने को हमने मिक्सी में डालकर पीस लिया है और डालने से पहले इसे छलनी से छान लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच काला नमक और एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। पन्ना तो हमारा रेडी हो गया है और अब हम इसमें स्मोकी फ्लेवर ऐड करेंगे। एक मिट्टी का दिया लेंगे और उसे गैस पे रखकर उसमें तीन चार चुटकी हींग डालेंगे। मिट्टी के दिए से स्मोकी फ्लेवर आएगा और हींग से बढ़िया खुशबू और टेस्ट। थोड़ी देर हींग को भुनने के बाद इसे आम के पन्ने में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए ढककर छोड़ देंगे। अब इसमें बर्फ़ डालेंगे और कांच के ग्लास में ही सर्व करेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया खट्टी चीज़ें मेटल से रिएक्ट करती है, इसलिए जब भी सर्व करें कांच के ग्लास में ही सर्व करें।